सब्सक्राइब कीजिए Infotech talks informative technical videos के लिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले।
So welcome back to my channel guys, मैं हूं आपका दोस्त bhasker verma, लेके आया हूं सीएसएस सीरीज़ की एक और वीडियो। दोस्तों पिछली वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया था इसका थ्योरेटिकल पार्ट, जिसके अंदर मैंने आपको इसकी फुल फॉर्म के बारे में बताया था कि सीएसएस क्या होती है, इसका बैकग्राउंड क्या है, HTML के बाद इसको इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। ठीक है, ऑब्वियसली स्टाइलिंग के लिए HTML जो है कोई बना नहीं था, उसके अंदर एट्रीब्यूट्स या टैग्स इतने ज़्यादा, इतना स्कोप नहीं था, तो सीएसएस को इंट्रोड्यूस करवाया गया ताकि इसकी अच्छे से स्टाइलिंग की जा सके। आज की वीडियो के अंदर दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं कि इसकी फर्स्ट फाइल कैसे क्रिएट की जाती है। तो फटाफट से कोड एडिटर पे आ जाते हैं। ठीक है, तो अब मैं बताता हूँ। मान लो आपका एक HTML डॉक्यूमेंट था जो हमने पहले से ही इंडेक्स फाइल क्रिएट कर रखी थी, आपको पता ही है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, मान लो ये आपका एक HTML डॉक्यूमेंट है जिसके ऊपर आप सीएसएस अप्लाई करना चाहते हो। आपके पास इसके अंदर एक एच वन एलिमेंट है, देन आपके पास इसके अंदर एक पहरा जो है पूरा का पूरा पहरा है, एंड देन इसके अंदर कुछ भी लगा लो एच टू टैग है। तो ये जितने भी आपके पास एलिमेंट्स हैं इनके ऊपर कुछ ना कुछ आपको स्टाइलिंग करनी है। ठीक है, तो किस तरीके से आप करोगे? तो जब बात आती है सीएसएस की, तो सीएसएस की फुल फॉर्म ही है कैस्केडिंग स्टाइल शीट, यानी एक ऐसी शीट जिसके अंदर सिर्फ स्टाइलिंग की जा सके। तो उस, उस स्टाइल शीट को कैसे बनाया जाता है, कैसे अप्लाई किया जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं उसके बनाने की। तो बनाने के दो तरीके, या तो आप यहाँ पे फाइल करो, न्यू फाइल करो, ये एक नई फाइल बन गई, इसको फाइल करके सेव एज करके वहीं इंडेक्स वाले में आप इसे आ, बना दो। तो इंडेक्स के अंदर मान लो index dot H T M L के नाम से हमारे पास H T M L web document है, यहाँ पे हम सी एस एस भी इंडेक्स के नाम से ही बना लेते हैं। तो सिर्फ इसकी एक्सटेंशन आपको क्या है, सी एस एस रखनी है, dot C S S. H T M L की extension dot H T M L होती है, सी एस एस की extension dot C S S होती है। जस्ट आपने सेव किया और ये आपकी सी एस एस फाइल बन गई। दूसरा तरीका ये है, ये देखिए सी एस एस फाइल बन गई, इंडेक्स सी एस एस जो आपने अभी बनाई है। दूसरा तरीका ये है कि आप इसे डिलीट करके सीधा, जैसे आप नोटपैड के अंदर आपने index dot H T M L बनाई थी, वैसे ही नोटपैड के अंदर आप मान लो आपके पास टेक्स्ट डॉक्यूमेंट कोई भी है, नोटपैड है आपके पास जो विंडोज़ का इनबिल्ट नोटपैड होता है, उसके अंदर आपको क्या करना है, फाइल का नाम और एक्सटेंशन डॉट सी एस एस रखनी है। ये आपकी बन गई सी एस एस फाइल, बस इतना ही। ये HTML डॉक्यूमेंट है, ये सी एस एस है। इस HTML डॉक्यूमेंट के ऊपर ये सी एस एस अप्लाई करनी है, किस तरीके से करेंगे, हाँ, तो इसे हटा देते हैं और इसे ओपन कर लेते हैं जो हमने अभी अभी बनाई है, क्योंकि वो डिलीट कर चुका था मैं। ओके, अब बात है कि इसके अंदर आप जो स्टाइलिंग करेंगे क्या वो इसके ऊपर अप्लाई हो जाएगा जस्ट एक फोल्डर में होने की वजह से? तो ऐसा नहीं है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, इन फाइल को लिंक करना होगा आपस के अंदर, और जो CSS file को HTML के अंदर लिंक करने के लिए आपको हेड के अंदर कहीं भी आप उसे लिंक कर सकते हो, ये हेड पार्ट होता है, ठीक है। टाइटल आप कुछ भी डाल दो इसमें, माय वेब पेज डाल दो, डन। यहाँ पे आप लिंक कर दो। लिंक करने के लिए जो टैग होगा वो लिंक यूज़ होगा, ठीक है। ये आपको बता रहा है कि किस टाइप की फाइल है, स्टाइल शीट है। देन ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है, आप इसे हटा सकते हो। इसका मतलब है ये फोल्डर है, उसके अंदर मास्टर के नाम से CSS file है, बट हमारा CSS नाम से कोई फोल्डर नहीं है। फाइल भी हमारी मास्टर के नाम से नहीं है, हमारी फाइल किस नाम से है, इंडेक्स डॉट CSS। हमने फालतू फोल्डर वोल्डर इसलिए नहीं डाले क्योंकि इंडेक्स और HTML index dot C S S एक ही फोल्डर में है, तो एच आर एफ में सिर्फ फाइल का नाम काफ़ी है। अगर फोल्डर डिफरेंट होते हैं तो आपको यहाँ पे फोल्डर भी मेंशन करना होगा, उसके बाद फाइल मेंशन करनी होगी, ठीक है। सेव कर लेते हैं। अब जो आपने लिंक टैग करके ये बताया इसको कि भाई स्टाइल शीट लिंक कर रहा हूँ और उसका रेफरेंस ये है, अब जाके जो आपकी HTML document CSS के साथ लिंकअप हुआ है, ठीक है। आपको अब जो स्टाइलिंग करनी है इन H one P H two tags के ऊपर, आप इस CSS डॉक्यूमेंट के अंदर बहुत ईजिली कर सकते हैं, और जो भी आप यहाँ पे चेंजेस करके सेव करेंगे आपका HTML file के अंदर आपका अप्लाई हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं इसके सिंटेक्स के बारे में और किस किस तरीके से अप्लाई होती है। आशा करता हूँ जितना मैंने अभी आपको बताया है आपको समझ में आया होगा, और उम्मीद रखता हूँ आप इसके बाद प्रैक्टिकली ज़रूर ट्राई करेंगे। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.